Hello dear teachers, अगर PFMS पर आपके द्वारा गलत expenditure बन गया है और लिमिट भी कट गई है तब आप उसे कैसे सही करेंगे और कटी हुई लिमिट वापस कैसे लाएंगे। इस तरह से पोर्टल ओपन कर लेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको डाटा ऑपरेटर आईडी से लॉगिन करना है। इस तरह से यहाँ पर इंटरफेस ओपन होगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा expenditure, इस पर क्लिक करेंगे और expenditure पर क्लिक करने के बाद मैनेज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ स्कीम में सिलेक्ट करेंगे U P one one three और स्कीम पर जैसे सिलेक्ट करने के बाद ये थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट नंबर आ जाएगा। उसके बाद सर्च पर क्लिक करना है। अब इस तरह से आपके सामने सभी expenditure ओपन होकर आ जाएंगे। यहाँ पर जो सबमिट है यहाँ पर देख सकते हैं वो गलत बन गया है, तो उसके आगे जो ब्लू कलर का लिखा हुआ आ रहा है लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर, इस पर क्लिक करेंगे। इस तरह से expenditure ओपन हो जाएगा। आपको स्क्रॉल करके सबसे नीचे आना है। यहाँ पर देखेंगे इसे सही करने के लिए बैक के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आप इसे किस तरह से करेक्ट करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, आप इसे लॉग आउट करते हैं और लॉगिन करते हैं डाटा अप्रूवर आईडी से। डाटा अप्रूवर आईडी लॉगिन करने के बाद आपको स्क्रॉल करके यहाँ पर expenditure पर क्लिक करना है और यहाँ पर उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको स्कीम में U P one one three select कर लेना है। प्रोसेसिंग होगी, थोड़ा वेट करेंगे और उसके बाद यहाँ सर्च पर क्लिक करना है। अब यहाँ आपको गलत वाले expenditure के लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर पर क्लिक करना है। उसके बाद स्क्रॉल करके सबसे नीचे आना है और यहाँ आपको अब ऑप्शन मिल जाएगा अप्रूव या रिजेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरह से ये रिमार्क्स वाला बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको टाइप करना है, यहाँ आपको लिख देना है there is a mistake in expenditure rejected और रिजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अब इस तरह से सफलतापूर्वक आपका ये गलत बना हुआ expenditure रिजेक्ट हो जाएगा और आपकी कटी हुई लिमिट पुनः वापस आ जाएगी, आपके अकाउंट में जुड़ जाएगी। अब आप सही से expenditure बना सकते हैं। डाटा ऑपरेटर आईडी पर जैसे ही जाएंगे तो आप चाहें तो इसी expenditure में एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, फिर से आपको expenditure पर जाना है, मैनेज पर जाके जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये जो expenditure बना हुआ था वो रिजेक्टेड यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस तरह से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। फिर भी कोई समस्या आ रही है तो आप हमारे Telegram group at the rate my doubts से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।